Hello everyone, I welcome you all on my YouTube channel dbrains360. I am Jyotsna and today we are going to deal a topic that is Mt.Nyiragongo. So Mount Nyiragongo जो है वो एक volcano है और ये Democratic Republic of Congo में है। सो, आज हम लोग जानेंगे कि ये न्यूज़ में क्यों है और volcano होता क्या है, कितने टाइप के होते हैं, Mt.Nyiragongo volcano जो है वो किस टाइप का है। सो, जैसा कि आप देख सकते हैं वीडियो में, यह है वॉल, Mt.Nyiragongo जो कि एक volcano है और रिसेंटली इरप्ट हुआ है। तो ये रिसेंटली इसका इरप्शन हुआ है इसलिए ये न्यूज़ में है। ये 2002 के बाद इसका इरप्शन 2021 में हो रहा है। सो, ये जो volcano है जब इरप्ट हुआ है तो इसके कारण बहुत सा ज़्यादा लोगों का डेथ हुआ है, बहुत ज़्यादा लोगों को डिस्प्लेस किया गया है, पे, पेड़ मतलब प्लांट्स को, एनिमल्स को, flora fauna everything को इसके कारण मतलब डिस्ट्रक्शन और डिस्ट्रप्शन सहना पड़ा है। So that's why it is in a news. ठीक है, जब भी volcano इरप्ट होता है तो वो हमेशा न्यूज़ में आता ही आता है और हम तब उस टाइम ये क्वेश्चन बनता है उस volcano से कि वो कहाँ सिचुएटेड है और किस टाइप का volcano है। तो इस तरह से हम देखेंगे वर्ल्ड मैप में कि फर्स्ट की ये सिचुएटेड कहाँ है। So here you can see this is Mount Nyiragongo which is recently erupted. So ये जो है आपका Mt.Nyiragongo, ये Africa का एक कंट्री, कंट्री है, Democratic Republic of Congo, उसमें सिचुएटेड है। DRC जो है वो एक landlock कंट्री है, ओके। और upsc का ये फेवरेट क्वेश्चन है कि वो landlock कंट्री से हमेशा क्वेश्चन पूछते ही हैं। तो Africa जो है वो landlock कंट्री से भरा हुआ है, DRC, चैड और देन ये आपका रहा Chad, Sudan, South Sudan, not Sudan, Sudan landlock नहीं है, साउथ सूडान, देन आपका DRC, जाम्बिया, जिम्बाब्वे, बोत्सवाना, ठीक है, देन इधर आपका आ जाएगा नाइजर। ये सारा जो कंट्री जो है वो landlock कंट्री है, ओके। और Africa जो है वो सेकेंड लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट है आपका वर्ल्ड का, ठीक है, और according to area as well as population दोनों में ये सेकेंड है आफ्टर एशिया। सो ये है हमारा एशिया और एशिया में ये है हमारा भारत। और एशिया जो है according to area as well as population दोनों में फर्स्ट रैंक पे आता है in the world, okay, Asia continent. और Africa जो है उसमें सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट नंबर ऑफ कंट्रीज़ हैं। तो ये लास्ट BPSC 66 BPSC का पीटी का क्वेश्चन भी था कि लार्जेस्ट नंबर ऑफ कंट्रीज़ जो है वो किस कॉन्टिनेंट में है, तो ये आपका Africa में पाया जाता है, ठीक है। और Africa में और भी बहुत सारे आपको मिल जाएंगे, मतलब volcano मिल जाएंगे, बहुत सारे volcano हैं, ठीक है। जैसे कि युगांडा में मुहावुरा volcano है, कॉन्गो में माउंट सवियांगो है, ठीक है। तंजानिया में, ओके, सो तंजानिया जो है उसमें आपको मिल जाएगा माउंट किलिमंजारो, ठीक है। So in this way there are many volcanoes in this continent. Okay, now come to the topic, जो कि हमको ये जानना है कि एक्चुअली में volcano होता क्या है और कितने टाइप्स ऑफ volcano होते हैं। सो volcano जो होता है एक ऐसा प्लेस होता है जहाँ से gases, ashes, molten rock material escape करते हैं ग्राउंड तक, मतलब वहाँ स्केप करके ग्राउंड तक पहुँच जाते हैं, ठीक है। और ये जो लेयर है, देखिए सॉलिड लेयर जो है आपका, सबसे हमारा जो अर्थ है वो थ्री लेयर में डिवाइड किया गया है। Okay, so these are three layer, here you can see this is crust, ये क्रस्ट हो गया, okay, then here it is mantle and then core. So these are the three layers of the earth, ठीक है। और इसमें एक आपका लेयर आता है एस्थेनोस्फेयर का। ओके, सो एस्थेनोस्फेयर ऐसा लेयर है जो कि मेंटल में पाया जाता है और ये वीक जोन कहलाता है। और इस वीक जोन से ही, ये जो वीक जोन है, इस वीक जोन से जो हमारे अंदर के जो, अ, आपके सॉलिड हो गए, जिसको, जो कि मेल्टेड सॉलिड हो गए, लावा जिसको बोलते हैं वो, या फिर आपकी गैस, एस और अदर थिंग्स जो है वो आपके सरफेस तक आ जाते हैं। और जब ये सरफेस पे आते हैं तो ये इरप्ट होते हैं, ठीक है। और ये इस तरह से इरप्ट होते हैं और volcano फॉर्म होता है। So, so, mm, there are three forms of volcano. Three forms है volcano को, active, dormant and extinct. Okay, active volcano किसे बोलते हैं? तो ऐसे volcano जो फ्रिक्वेंटली इरप्ट होते रहते हैं, रिसेंटली जो इरप्ट हुए हैं या फ्यू इयर्स अगो आपके इरप्ट हुए हैं, ऐसे volcano को हम लोग बोलते हैं एक्टिव volcano, जो कभी ना कभी मतलब आपकी याद में या फिर, अ, कुछ साल में इरप्ट होते रहते हैं। Then आता है डॉर्मेंट। डॉर्मेंट volcano ऐसे volcano हैं जो कभी मतलब इन पास्ट कभी इरप्ट हुए हैं और उनकी पॉसिबिलिटी है, ठीक है, हो चुकी कि वो फ्यूचर में कभी इरप्ट हो सकते हैं। नियरेस्ट वो किसी अभी इरप्ट नहीं हुए, बहुत पहले कभी हुआ होंगे, मतलब इसकी पॉसिबिलिटी है कि हुआ होंगे और फ्यूचर में भी वो हो सकते हैं, इसकी पॉसिबिलिटी है। तो ऐसे को हम लोग बोलते हैं dormant. And then extinct. Extinct ऐसे volcano हैं जो कि कभी इरप्ट हुए नहीं हैं लेकिन उनके पास फीचर्स हैं इरप्शन के, तो ऐसे volcano को हम लोग एक्सटिंक्ट volcano कहते हैं। और जो हमारे volcano हैं वो ये तीनों फेज से होकर गुजर, गुजरते हैं। एक्टिव भी होंगे, फिर वो डॉर्मेंट स्टेज में भी जाएंगे एंड देन वो एक्सटिंक्ट भी होंगे। Now come to the Mount Nyiragongo. Mount Nyiragongo जो है वो ऐस, एक ऐसा volcano है जो कि एक्टिव स्ट्रेटा volcano है। Okay, so active strato volcano से क्या समझते हैं? तो स्ट्रेटो volcano ऐसे होते हैं जो कि टॉल होते हैं, लंबे होते हैं और कोनिकल शेप के होते हैं, ठीक है, कोन फॉर्म करते हैं। ऐसे volcano को हम लोग स्ट्रेटो volcano बोलते हैं। सो ये strato volcano with elevation of 3470 metre, इसका एलिवेशन जो है 3470 मीटर का है और ये विरुंगा माउंटेन में सिचुएटेड है। विरुंगा एक माउंटेन का नाम है और विरुंगा माउंटेन में भी एक पार्क है जो कि विरुंगा नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता है। इस नेशनल पार्क में ये Mt.Nyiragongo जो है वो सिचुएटेड है। So in this way we have seen हम कि ये क्यों न्यूज़ में है, Mt.Nyiragongo न्यूज़ में क्यों है, फिर volcano क्या होता है और Mt.Nyiragongo जो है वो किस टाइप का volcano है। और आज का आपका क्वेश्चन है which volcano is known as light house of Mediterranean. ये आप हमको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। अगर आपको नहीं पता है तो आप नो लिखेंगे, मैं नेक्स्ट वीडियो में इसका आंसर करूंगी। Okay, now guys, thank you for watching my videos, subscribe and like it. Okay, आप इसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किए कीजिए so that we get motivated, and also press the bell icon button. Have a nice day. Thank you. Stay tuned with us.